हेलो एवरीबॉडी, यह है CBSE science class 10 chapter number 3 और ये हमारा पार्ट नंबर 15 है। और इस पार्ट में हम EXERCISE SOLUTION करने वाले हैं। हमने पिछले पार्ट में 6 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे और उसके बाद हम from question number 7 continue करेंगे। तो <clears throat> let's start. Question number 7 is name two metals which will displace hydrogen from dilute acid and two metals which will not. तो यहाँ पर आपको दो ऐसे मेटल के नाम बताने हैं जो कि एसिड से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर सकते हैं and two metals which will not. तो यहाँ पर हमारे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आ रही है, मतलब निश्चित रूप से हमारी रिएक्टिविटी सीरीज RS भी यहाँ पर आ जाती है। तो आपको एक बार पहले रिएक्टिविटी सीरीज देख लेनी चाहिए, आपको उसमें समझ में आ जाना चाहिए कि ये होता कैसे है। तो आप यहाँ पर रिएक्टिविटी सीरीज देख पा रहे हैं हमारी, और रिएक्टिविटी सीरीज में आपको पता है it is arrow indicates that uppermost elements are most reactive and lowermost elements are least reactive. So our elements above the hydrogen, यहाँ पर हाइड्रोजन आती है हमारे लेड और कॉपर के बीच में। ये आपको हमेशा याद रखना है। हमने इसके लिए ट्रिक भी बनाई थी और आपको समझाया भी था। हमारी जो ट्रिक होती है पोसोलिका मांगे आलू, जो इटली को सिल्वर, मरकरी, सिल्वर और गोल्ड देगी। तो आपको ट्रिक भी याद होनी चाहिए और यदि आपको याद नहीं है तो आप ऊपर आई बटन में जाकर इस video को दोबारा देख सकते हैं जिसमें हमने ट्रिक को डिस्कस किया था और समझाया था। तो हमारे जो हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी एलिमेंट्स हैं वे सब क्या हैं, हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव हैं, है ना। क्योंकि यह जो सीरीज है हमारी सभी मेटल्स की है, ठीक है, लेकिन हाइड्रोजन हमारा नॉन मेटल है और ये हमारे एसिड में होता है जनरली, तो इसीलिए इसको जो है यहाँ पर कोष्टक में लिखा गया है। इसके ऊपर जितने भी एलिमेंट्स हैं वे उससे ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, या आप कह सकते हैं कि वे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं और वे हाइड्रोजन को क्या कर सकते हैं, डिस्प्लेस कर सकते हैं। आपको पता होगा कि हाइड्रोजन जो है वह नॉन मेटल है, फिर भी ये हमारे पॉजिटिव आयन बनाता है, एच प्लस बनाता है, ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है, इसलिए इसको यहाँ पर METALS की सीरीज में भी रखा गया है। और ये एसिड से इसको डिस्प्लेस करने वाले एलिमेंट कौन होंगे जो इसके ऊपर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जितने भी एलिमेंट है, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron और लेड, टिन, लिथियम, ये सब हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर सकते हैं उनके एसिड से, लेकिन कॉपर, मरकरी, सिल्वर और गोल्ड, ये 4-5 एलिमेंट हमारे ऐसे हैं जो हाइड्रोजन को एसिड से डिस्प्लेस नहीं कर सकते, या आप यूँ कह सकते हैं कि ये एसिड से रिएक्शन नहीं करते, इनके ऊपर एसिड का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो आप अच्छे से इसको समझ गए होंगे कि आपको अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको क्या करना है। फिर हम चलते हैं हमारी TEXTBOOK EXERCISE पर।
तो हमारा आंसर है zinc and magnesium are the two metals which will displace hydrogen from dilute acids. तो यहाँ पर हमें सिर्फ दो मेटल के नाम बताने थे जो डिस्प्लेस कर सकते हैं हाइड्रोजन को, और दो मेटल के नाम बताने हैं जो नहीं कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर दो मेटल के नाम लिख देते हैं, जिंक और मैग्नीशियम। आप चाहें तो कुछ और भी लिख सकते हैं जो हाइड्रोजन के ऊपर रिएक्टिविटी सीरीज में होते हैं, ठीक है। तो which will displace hydrogen from dilute acid as they are very reactive metals. Gold and silver are the metals which will not replace hydrogen from dilute acid as these metals are less reactive. तो हाइड्रोजन के नीचे जितने भी एलिमेंट्स हैं चार पांच, उनमें से आप दो नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। देन हमारा आ जाता है question number 8, in the electrolytic refining of a metal M. यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग वर्ड यूज किया गया है, आप एक एक वर्ड को बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ें। तो यहाँ पर मेटल एम की इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग की जाती है। What would you take as the anode, the cathode and the electrolyte. तो हमने इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग पढ़ी थी और इसी से रिलेटेड एक और टर्म पढ़ा था इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। तो हमारी जो इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग होती है वह तो हमारी जो मीडियम रिएक्टिव एलिमेंट्स होती हैं, एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन, कॉपर, है ना, ऐसे मेटल्स की हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग करते हैं। जब हम उनकी जो ऑक्सीडेशन वगैरह करवा देते हैं कैल्सिनेशन और रोस्टिंग के द्वारा, उसके बाद हम रिडक्शन कराते हैं, फिर उसके बाद हम उनकी इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग कराते हैं अंतिम रूप से उनको शुद्ध रूप देने के लिए। लेकिन जो हमारे मॉडरेट सॉरी जो हायर रिएक्टिव एलिमेंट्स होते हैं लाइक सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम, लिथियम, ऐसे एलिमेंट्स की जो साल्ट होते हैं, जैसे सोडियम का सोडियम क्लोराइड होता है, पोटेशियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड, तो इनके साल्ट से हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन के द्वारा इनको अलग करते हैं। तो हमने इसको भी अच्छे से समझा था, पढ़ा था, तो आप उसको कंफ्यूज ना हो, ठीक है। आपको यहाँ पर क्या लिखना है, इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के बारे में ही लिखना है। तो इसके लिए आपको पहले मैं डायग्राम में समझा देता हूँ एक बार और, फिर आप इसको अच्छे से आंसर को लिख पाएंगे। तो ये हमारे टेक्स्ट बुक में एक डायग्राम दिया गया है इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के लिए, आपको सेम ऐसे ही डायग्राम भी बनाना है इस क्वेश्चन के आंसर में। तो हमारी जो इम्प्योर मेटल होती है उसको हम क्या बना देते हैं, एनोड बना देते हैं, ठीक है। और इम्प्योर मेटल मेटल कैसी होती है हमारी, थोड़ी मोटी होती है, ठीक है। और जो कैथोड बनाते हैं हम वह कैसी होती है, बिल्कुल प्योर मेटल होती है। तो आप यहाँ पर यह भी लिख लें, है ना, जो हमारी प्योर मेटल है वह कैथोड होगी और जो इम्प्योर मेटल होगी वह कौन होगी, हमारी एनोड होगी। और ये थोड़ी पतली रॉड होती है, ठीक है। तो आप थोड़ा इसको भी डिस्टिंग्विश करते हुए बनाएं, आपको एनोड को थोड़ा मोटा बनाना है क्योंकि ये तो हमें रिफाइनिंग करनी है, ये धीरे धीरे इसमें से कॉपर निकलेगा और किस पर डिपॉजिट हो जाएगा, हमारी जो प्योर मेटल है उसके ऊपर ये धीरे धीरे डिपॉजिट होता जाएगा और ये कैसी हो जाएगी, ये भी बड़ी हो जाएगी। और इसके अंदर जो भी इम्प्योरिटीज़ होती है इम्प्योर मेटल के अंदर, वे नीचे सेडिमेंट हो जाती हैं, नीचे जम जाती हैं, जिन्हें हम गैंग कहते हैं, ठीक है। These are impurities. तो आपको ऐसे डायग्राम बनाना है और ये ध्यान रखना है एनोड किसको बनाना है, इम्प्योर मेटल को, और कैथोड किसको बनाना है, प्योर मेटल को। बैटरी से कनेक्टेड कर देना है, ठीक है। जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है वह हमारा एनोड होता है और नेगेटिव टर्मिनल हमारा कैथोड होता है।
तो हम अब आंसर देख लेते हैं। In the process of electrolytic refining of metal called M, an impure and thick block of metal M is considered as anode. तो आ, हम क्या करेंगे, इसमें जो हमारी थिक ब्लॉक होगी मेटल एम की, जो कि इम्प्योर होगा, उसको हम क्या बना देंगे, anode. Thin strip of wire of pure metal is taken as anode, और जो हमारी प्योर मेटल होगी उसको हम क्या बना देंगे, कैथोड। तो इसको आपको लिखना है cathode. A suitable salt solution of metal M is considered as the electrolyte. और उसी मेटल का, है ना, जैसे हमने यहाँ पर कॉपर लिया तो हम क्या ले लेंगे, इलेक्ट्रोलाइट कॉपर सल्फेट ले लेंगे, है ना। हमने एल्यूमिनियम लिया तो एल्यूमिनियम सल्फेट ले लेंगे। इस तरह से हम उसी मेटल का क्या लेते हैं, यहाँ पर साल्ट सॉल्यूशन लेते हैं एज एन इलेक्ट्रोलाइट। ओके, तो आपको इसमें डायग्राम भी बनाना है, और यदि आपको डायग्राम याद हो जाता है तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। Then question number 9, Pratyush took sulphur powder on a spatula and heated it. Pratyush ने सल्फर पाउडर लिया, ये पाउडर फॉर्म में होता है, येलो कलर का होता है, उसको एक स्पैचुला में लिया और उसको गर्म किया। He collected the gas evolved by inverting a test tube over it. उसमें से जो गैस निकली उसको उसने उसके ऊपर, जैसे कि आपके टेक्स्ट बुक में डायग्राम में दिखाया गया है क्वेश्चन में, तो इस तरह से वह कलेक्ट कर लेता है गैस को, as shown in figure below. What will be the action of gas. तो उसने जो गैस कलेक्ट करी है उसका ड्राई लिटमस पेपर पर क्या रिएक्शन होगा, मॉइस्ट लिटमस पेपर पर क्या रिएक्शन होगा। Write a balanced chemical equation for the reaction taking place. और यहाँ पर जो रिएक्शन हो रही है उसको आपको बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन के रूप में लिखना है। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारी जो गैस निकलेगी वह ड्राई लिटमस पेपर पर कोई रिएक्शन नहीं करेगी, क्योंकि लिटमस पेपर हमारे एसिड या बेस को इंडिकेट करने के लिए, पहचानने के लिए काम में लिए जाते हैं। लेकिन हमें पता है कि लिटमस पेपर हमेशा सॉल्यूशन के साथ वर्क करते हैं, यानी कि हमारा जो एसिड होता है वह कैसा होना चाहिए, डाइल्यूटेड होना चाहिए, कंसनट्रेटेड में ये काम नहीं करते हैं, ठीक है, और मॉइस्ट होना चाहिए। तो ड्राई लिटमस पेपर में तो हमें कोई रिएक्शन देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जो सल्फ़र है, सल्फ़र क्या है हमारी नॉन मेटल है, ठीक है। सल्फर जब जलेगी तो क्या बनाएगी, एस ओ टू बनाएगी, उसकी ऑक्साइड बन जाएगी, और ड्राई लिटमस पेपर के साथ ये कोई रिएक्शन भी नहीं देगी। लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड का नेचर कैसा होगा, ये क्या एसिडिक होगा या बेसिक, तो हमें पता है नॉन मेटल की जो ऑक्साइड होती है दे आर एसिडिक, ठीक है, ये कैसी होती है, एसिडिक होती है, और इसका पता तब चल जाता है जब हम इसमें वाटर मिलाते हैं, ठीक है। एस ओ टू में हमने क्या मिला दिया, वाटर मिला दिया, तो ये हमारे सल्फ्यूरस एसिड बना देता है एच टू एस ओ थ्री, और वह एसिड होता है, इसलिए हमारा जो मॉइस्ट लिटमस पेपर होता है वह रेड हो जाता है। तो हम यहाँ पर इसको आंसर को लिख सकते हैं। When sulphur powder is burnt in air Sulphur dioxide is form, तो वहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड हमारी बन जाती है। Sulphur dioxide does not have any effect on dry litmus paper, और sulphur dioxide dry litmus paper पर कोई रिएक्शन शो नहीं करती है। और सिर्फ सल्फर डाइऑक्साइड ही नहीं, यदि हम एच सी एल गैस लेते हैं, है ना, गैस के रूप में एच सी एल को लेते हैं, तो वह भी ड्राई लिटमस पेपर पर कोई रिएक्शन नहीं दिखाएगा, क्योंकि वहाँ पर कोई आयन रिलीज नहीं होगा। Sulphur dioxide turn the moist litmus paper from blue to red, और जो सल्फर डाइऑक्साइड होगी वह मॉइस्ट को, मॉइस्ट मतलब ऐसा लिटमस पेपर जो गीला हो, है ना, नम हो, उसमें पानी हो, तो पानी से वहाँ पर रिएक्शन हो जाएगा जल के साथ, और सल्फर डाइऑक्साइड हमारी क्या बना लेती है, H two S O three sulphurous acid बना लेती है, है ना। H contact of S O two with water turns to sulphurous acid, तो जब एस ओ टू वाटर के कॉन्टैक्ट में आती है तो वहाँ एसिड बन जाता है, और आपको पता है कि जब एसिड होता है तो वह ब्लू को रेड में कन्वर्ट कर देता है। तो आपको यहाँ पर, अ, बी ऑप्शन में आपको, अ, यहाँ पर रिएक्शन लिखनी थी कि जो हमारी सल्फर होगी वो जलेगी तो एस ओ टू गैस बनाएगी, solid sulphur oxygen is gas, and हमारी गैस बन जाती है एस ओ टू, और जो हमारी एस ओ टू है वो वाटर के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेती है, एच टू एस ओ थ्री, इसको हम बोलते हैं सल्फ्यूरस एसिड। यही हमारी फिर बाद में सल्फ्यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाती है on adding more water. Then state two ways to prevent the rusting of iron. तो हमने रस्टिंग बहुत पढ़ा है, कोरोजन पढ़ा है, आयरन को रस्टिंग से बचाने के कई तरीके पढ़े हैं, लेकिन आपको यहाँ पर सिर्फ दो तरीके लिखने हैं। Iron can be prevented from rusting by coating the surface of the iron with rust proof paints. तो हमारे जो आयरन के आर्टिकल्स हैं हम उनके ऊपर पेंटिंग करके, प्लास्टिक पेंट, ऑयल पेंट, कुछ भी करके हम उसको, अ, क्या कर सकते हैं, रस्टिंग से बचा सकते हैं, है ना। तो आप सिंपली यूँ भी लिख सकते हैं कि by painting oil paint on the surface of iron. Then question number two, sorry, यहाँ पर दूसरा हमारा मेथड है बाय अप्लाइंग ऑयल और grease on the surface of iron object as it will prevent the iron surface to get in contact with air consisting of moisture. तो यदि हम उस ऑब्जेक्ट के ऊपर ऑयल और ग्रीस लगा देते हैं तो उससे भी आयरन की सरफेस एयर के कांटेक्ट में आने से बच जाती है, प्रिवेंट हो जाती है। तो इस तरह से हमारे उस पर रस्ट नहीं लगता है, ठीक है। Then question number 11, what type of oxide are formed when non-metals combined with oxygen? तो जब नॉन मेटल्स की ऑक्सीजन से रिएक्शन होती है तो किस तरह के ऑक्साइड बनते हैं, ये आपके क्लास 8 से ही चले आ रहे हैं। क्लास 8 में भी आपके मेटल एंड नॉन मेटल्स का चैप्टर है, और यदि आपको टेंथ में अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार आप उस चैप्टर को भी देख लें जिसका मैं ऊपर यहाँ पर आई बटन में सजेशन दे रहा हूँ। तो आप इस चैप्टर को एट्थ क्लास वाले को भी अच्छे से देख लें तो आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आ पाएगा। तो जो हमारी नॉन मेटल की ऑक्साइड होती हैं वे हमारी एसिडिक ऑक्साइड बनाती हैं। When non metals combine with oxygen it form acidic oxide. N two O five, N two O three and C O two are acidic oxide. देखिए नाइट्रोजन की जो ऑक्साइड होगी वो क्या होगी, एन टू ओ फाइव।
ठीक है, N two O three. Carbon की क्या होगी, सी ओ टू। जब ये वाटर के साथ मिलती हैं तो ये हमारे एसिड बनाती हैं, H two C O three carbonic acid बनाती है। एन टू फाइव और एन टू ओ थ्री हमारे नाइट्रिक एसिड बनाती है, एच एन ओ थ्री, ठीक है, ये हमारे एसिड हैं। तो जिस ऑक्साइड से एसिड बनेगा उस ऑक्साइड का नेचर एसिडिक होगा, और जिस ऑक्साइड से बेस बनेगा उसका नेचर कैसा होगा, बेसिक होगा। जैसे कि हमारी जो ऑक्साइड होती है, जैसे कि सोडियम की ऑक्साइड एन ए ओ, ठीक है, ये वाटर के साथ मिलने पर क्या बनाती है, एन ए ओ एच। तो जिस ऑक्साइड से बेस बनेगा उस ऑक्साइड का नेचर कैसा होगा, बेसिक। तो हम कह सकते हैं कि मेटल की ऑक्साइड का नेचर बेसिक होता है, है ना। तो आपको दोनों तरीके से याद रखना है, क्योंकि यहाँ पर नॉन मेटल की जगह यदि मेटल पूछ लिया जाए तो फिर आप क्या लिखोगे, यहाँ पर हो जाएगा basic oxide, they form basic oxide. Magnesium oxide है हमारी, कैल्शियम ऑक्साइड है, ये सब हमारे बेस बनाते हैं, इसलिए इनकी ऑक्साइड भी कैसी होती है, बेसिक होती है। Then give reason, question number twelve है, कुछ रीजन आपको देने हैं। Question number A, platinum, gold and silver are use to make jewellery. हम प्लेटिनम, गोल्ड, सिल्वर इनको यूज करते हैं ज्वेलरी बनाने में, आभूषण बनाने में, तो ऐसा क्यों करते हैं? Platinum, gold and silver are use to make jewellery for these metals are very less reactive, है ना। तो ये METALS जो होती हैं हमारी रिएक्टिविटी सीरीज में बिल्कुल नीचे आती हैं, they are very less reactive. ये एयर से, वाटर से बहुत कम रिएक्शन करती हैं या बिल्कुल नहीं करती हैं, और लंबे समय तक इनकी चमक जो है बनी रहती है, तो इसलिए हम इनको ज्वेलरी बनाने में यूज कर सकते हैं। Hence they are not affected by air, water और मॉइस्ट केमिकल्स और मोस्ट केमिकल्स। ये एसिड्स के साथ भी रिएक्शन नहीं करती है क्योंकि हाइड्रोजन भी इनके ऊपर आता है। These metals have a lot of lustre and they are malleable and ductile in nature. इसके अलावा इनमें कुछ और प्रॉपर्टी होती है, जैसे इनमें अच्छी लस्चर होती है, चमक होती है, दे आर मेलिएबल, इनकी पतली शीट बनाई जा सकती हैं, दे आर डक्टाइल, इनके लंबे पतले तार भी खींचे जा सकते हैं। तो इन प्रॉपर्टीज़ की वजह से हम इन METALS को, अ, हमारे जो आभूषण होते हैं उनको बनाने के लिए यूज करते हैं। देन बी है sodium, potassium and lithium are stored under oil. ना हमने इसको अच्छे से भी पढ़ा था कि हमारे जो, अ, सोडियम पोटेशियम होते हैं इनको हम किस में रखते हैं, केरोसिन ऑयल में डुबोकर रखते हैं। तो sodium, potassium and lithium readily reacts with water to produce a lot of heat. ये जब वाटर के संपर्क में आते हैं तो ये बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करते हैं और अपनी ऑक्साइड बना लेते हैं। As a result hydrogen evolve in the reaction result in fire. और यहाँ पर जो हाइड्रोजन रिलीज होती है उसमें क्या होता है, आग लग जाती है और वहाँ पर हमें फायर देखने को मिलती है। On exposure to water they react with moisture present in the atmosphere. तो जब ये वायु के संपर्क में आती है, हमारी जो ये METALS हैं, जब हम इनको बाहर निकालते हैं तो जैसे ही ये वायु के संपर्क में आती है तो वाटर में हमारे मॉइस्चर होती है, नमी होती है, वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं, ये उनसे रिएक्शन कर लेती है। In order to prevent contact with water hence this metal are store under oil. तो ऑक्सीजन और वाटर से इनका संपर्क बचाने के लिए हम क्या करते हैं, इनको क्या करते हैं, केरोसिन ऑयल में डुबोकर रखते हैं।
Then question number C, aluminium is a highly reactive metal yet it is used to make utensil for cooking. Aluminium जो होता है हमारा वह काफ़ी रिएक्टिव होता है, रिएक्टिविटी सीरीज में काफ़ी ऊपर आता है, फिर भी यह हमारे कुकिंग यूटेंसिल्स को बनाने में यूज में लिया जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, इसको देखते हैं। तो इसका आंसर है aluminium forms a non reactive layer of aluminium oxide on its surface. Aluminium अपनी सतह पर क्या बना लेता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की एक परत बना लेता है, ठीक है। और ये परत कैसी होती है, नॉन रिएक्टिव, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और ये फर्दर कोरोजन से इसको बचाती है। This layer prevents aluminium to react with other substances. और यही लेयर क्या करती है, एल्यूमिनियम को दूसरे पदार्थों से, ऑक्सीजन से और वाटर से रिएक्शन करने से बचाती है। That's why aluminium is use to make cooking utensil. और इसीलिए एल्यूमिनियम के बर्तन, अ, भोजन पकाने के लिए भी यूज में लिए जाते हैं, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर डी, और हमारा क्वेश्चन नंबर डी है carbonate and sulphide ores are usually converted into oxides during the process of extraction. हमने पढ़ा था, अ, प्रोसेस ऑफ एक्सट्रैक्शन में कि जो कार्बोनेट और सल्फाइड ओर होते हैं उनको हम रोस्टिंग और कैल्सिनेशन के द्वारा ऑक्साइड में बदलते हैं, ठीक है। हमारे जो कार्बोनेट होते हैं उनमें तो हम कैल्सिनेशन करते हैं और जो सल्फाइड ओर होते हैं उन, उनको रोस्टिंग के द्वारा ऑक्साइड में बदलते हैं। तो हम यही देख लेते हैं कि ऐसा इसके साथ क्यों किया जाता है, इनको ऑक्साइड में क्यों बदला जाता है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर डी का आंसर है D, it is easier to reduce a metal oxide into free metal. किसी भी मेटल ऑक्साइड से मेटल प्राप्त करना काफ़ी इजी होता है क्योंकि हम उसको आसानी से रिड्यूस करा सकते हैं, रिडक्शन करा सकते हैं। ऑक्सीजन को हटाना क्या कहलाता है, रिडक्शन कहलाता है। Since it is easier to obtain metal from their oxide than from their carbonates और sulphide directly, therefore the carbonates and sulphide ores are first converted to oxides for extracting the metal. तो इसीलिए हमारे जो कार्बोनेट और सल्फाइड ओर हैं इनको हम ऑक्साइड में पहले बदलते हैं क्योंकि सल्फाइड और कार्बोनेट से मेटल को अलग करना ऑक्साइड से अलग करने की तुलना में क्या होता है, थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए हम इनको पहले किस में बदल देते हैं, ऑक्साइड में बदल देते हैं। और इसके लिए हमारे पास दो प्रोसेस होते हैं, कैल्सिनेशन एंड रोस्टिंग। तो आप कई बार हमारे ये प्रोसेस भी पूछ लिए जाते हैं कि कैल्सिनेशन और रोस्टिंग क्या है और इनमें क्या डिफरेंस है। तो आप याद रखें हमेशा कि हमारे जो कार्बोनेट वाले ओर्स होते हैं इनके साथ हम करते हैं calcination, C for carbonate and C for calcination. और जो हमारे सल्फाइड ओर होते हैं जिनमें एस जुड़ा होता है, हमारे सल्फर जुड़ा होता है, इनके साथ करते हैं हम रोस्टिंग, ठीक है। तो रोस्टिंग में तो हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इनको गर्म करते हैं, ठीक है। और कैल्सिनेशन में क्या करते हैं, हम इनको ऑक्सीजन की एब्सेंस में गर्म करते हैं।
देन हमारा आ जाता है question number 13। You must have seen tarnished copper vessel being cleaned with lemon और टेमरिंड जूस। तो आपने, अ, कॉपर के वेसल जो होते हैं, अ, टेर्निश्ड कॉपर वेसल मतलब जो पुराने होते हैं, है ना, जिनके ऊपर, अ, थोड़ा रस्ट लग जाता है, अ, कोरोजन हो जाता है, हरे कलर की परत जम जाती है उनके ऊपर, कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड की, उसको हटाने के लिए ये इसको, अ, लेमन के जूस या इमली के जूस के साथ इसको साफ किया जाता है। Explain why these sour substances are effective in cleaning the vessel. तो आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है कि इन, अ, एसिड के द्वारा ही ये कॉपर के वेसल क्यों साफ किए जाते हैं। तो हमारा सॉल्यूशन है tarnished copper vessel being cleaned with lemon और tamarind because the sour substance contains acid which dissolve the coating of copper oxide or basic copper carbonate present on the surface of tarnished copper vessels, है ना। तो आपको पता है कि कॉपर जब ऑक्सीजन से रिएक्शन करती है तो वो कॉपर ऑक्साइड बनाती है, फिर वही हमारी कॉपर हाइड्रोक्साइड में कन्वर्ट हो जाती है, जो कि एक बेस होता है, ठीक है। जो बेसिक मटेरियल होते हैं ये एसिड के साथ आसानी से रिएक्शन कर सकते हैं। हमने एसिड और बेस की रिएक्शन पहले पढ़ी है, तो इसीलिए हम इन बेसेज की रिएक्शन एसिड के साथ कराते हैं ताकि ये जो हमारे इसके ऊपर रस्ट या, अ, कोरोजन लगा हुआ है, ग्रीन कलर की परत जमी हुई है, वह आसानी से हट सके, ठीक है। तो ये हमारे जो सोर्स सब्सटेंस का के में क्या होता है, एसिड होता है, which dissolve the coating of copper oxide और basic copper carbonate present on surface of tarnished copper vessel. This make them shining red brown again. तो इससे क्या होता है, वे वेसल वापस चमकने लगते हैं, रेड ब्राउन हो जाते हैं। Hence they are very effective in cleaning tarnished copper vessel. तो इस तरह से हमारे जो, अ, कॉपर के वेसल होते हैं उनमें, अ, एसिडिक मटेरियल्स जैसे कि नींबू या इमली के यूज करने से काफ़ी इफेक्टिव क्लीनिंग होती है।
Then question number 14, differentiate between metal and non metal on the basis of their chemical properties. तो आपको यहाँ पर मेटल और नॉन मेटल के बीच में डिफरेंस लिखना है, वो भी उनके केमिकल प्रॉपर्टीज़ के आधार पर। हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ी हैं और केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ी हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में हमारे लस्चर आ जाता है, है ना, ductility, malleability, conduction of heat, उनके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, इस तरह से आ जाते हैं। लेकिन हमारे केमिकल जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनमें केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड उनके केमिकल नेचर के आधार पर हमें लिखना होता है। तो आप इसको अच्छे से लर्न करें, it is very important. When metal are heated with oxygen they form ionic oxide which are basic in nature and form bases on dissolving with water. This turn red litmus paper to blue. ना तो जो सबसे अच्छी प्रॉपर्टी है मेटल्स की वही यही है कि जब हम इनको गर्म करते हैं ऑक्सीजन के साथ तो ये ऑक्साइड बनाते हैं जो कि आयोनिक ऑक्साइड होती है और वे बेसिक इन नेचर, वे बेसिक होती हैं, उनकी प्रकृति कैसी होती है, क्षारीय होती है, और वे वाटर में डिजोल्व करने पर बेसेज बनाते हैं। जैसे कि हमने पहले पढ़ा है, इन टेक्स्ट में भी पढ़ा है और काफ़ी पढ़ा है पहले भी।
हमारे जैसे मेटल है कैल्शियम, तो वह बना लेती है कैल्शियम ऑक्साइड और हम उसको वाटर में डिजोल्व करते हैं तो वह बना लेती है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। जो और नॉन मेटल होती है हमारी, ये क्या करती हैं, when non metals are heated with oxygen they form covalent oxide which are acidic in nature. और इनकी जो ऑक्साइड होती है नॉन मेटल की, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करने पर ये कोवेलेंट ऑक्साइड बनाती हैं और इनका नेचर एसिडिक होता है, which form acid on dissolving with water. और वाटर में डिजोल्व करने पर ये क्या बना लेती हैं, एसिड बना लेती हैं। This turn blue litmus paper to red, और ये ब्लू लिटमस को रेड में बदल देती हैं। देन मेटल की नेक्स्ट प्रॉपर्टी है दे आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव। हमारे जो मेटल्स होते हैं इनके ऊपर यदि हम आयन के फॉर्म में लिखते हैं तो सबके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हम लिखते हैं plus one plus two plus three, तो इसलिए हम कहते हैं they are electropositive. Lose electron readily and become a positive ion. वे आसानी से क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं और एक पॉजिटिव आयन बना लेते हैं। तो जो भी हमारे एलिमेंट्स होते हैं यदि वे पॉजिटिव आयन बनाते हैं तो हम उन्हें कहते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव, और सभी मेटल्स हमारी इलेक्ट्रोपॉजिटिव होती हैं। दे आर इलेक्ट्रोनेगेटिव. हमारी जो नॉन मेटल्स होती हैं वे इलेक्ट्रोनेगेटिव होती हैं, वे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करती हैं, गेन करती हैं और नेगेटिव आयन्स बनाती हैं, इसलिए हम इनको कहते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव। METALS are lustrous. हमारी मेटल्स सभी कैसी होती हैं, चमकीली होती हैं। Non metals are non lustrous, graphite is the exception. और हमारी कुछ मेटल्स होती हैं जो कि नॉन लस्ट्रियस होती हैं, चमक नहीं होती उनमें, और ग्रेफाइट इसमें हमारा क्या है, एक अपवाद है। रिड्यूसिंग एजेंट्स, हमारे मेटल्स क्या होते हैं, अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, मतलब ये रिडक्शन करवाने में काम आते हैं, ठीक है। और जो हमारे नॉन मेटल होते हैं they are good oxidising agent, ये क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन कराते हैं, ठीक है। Then metals are good conductors of electricity and heat. Metals हमारे अच्छे कंडक्टर होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के, और नॉन मेटल हमारे हीट और इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे कंडक्टर नहीं होते हैं, लेकिन ग्रेफाइट इज एक्सेप्शन। ग्रेफाइट हमारा नॉन मेटल है, कार्बन का होता है प्योर, लेकिन यह इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करता है। तो इसको हम चैप्टर फोर में डिस्कस करने वाले हैं कि ये ऐसा क्यों करता है। Then all metals are solid except mercury. हमारे जितने भी मेटल्स होते हैं वे सब सॉलिड होते हैं, लेकिन मरकरी हमारा एक्सेप्शन है जो कि लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। Non metals are in solid, liquid and gaseous state. Non metal हमारे तीनों अवस्था में पाए जाते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी कंप्लीट हुआ। Then question number fifteen, a man went door to door posing as a goldsmith. एक व्यक्ति आ, हर घर पर जाता है, दरवाजे पर जाता है, घर घर भटकता है और कहता है कि वह क्या है, गोल्ड स्मिथ है। गोल्ड स्मिथ मीन्स सुनार है। He promise to bring back the glitter of old and dull gold ornaments. और वह प्रॉमिस करता है कि आपके जो भी ओल्ड एंड डल, पुराने सोने के चांदी के आभूषण है, वह उनको वापस चमक प्रदान कर देगा, वह उनको चमकीला बना देगा। An unsuspecting lady gave a set of gold bangles to him which he dipped in a particular solution. एक लेडी जिसने उसके ऊपर विश्वास किया, उसने उसे, उसके बैंगल्स थे, कंगन थे गोल्ड के, सोने के, वो उसको दे दिए और उसने उन कंगन को एक solution में डुबो दिया। उसके पास एक solution था लिक्विड, उसमें उसको डुबो दिया। The bangles sparkled like new, तो उसके जो बैंगल थे वे नए की तरह चमकने लगे। But their weight was reduced drastically, लेकिन उनका वेट जो था वह काफ़ी कम उसको महिला को लगा। The lady was upset but after a futile argument the man beat a hasty retreat. तो लेडी थी जो वो काफ़ी अपसेट हो गई क्योंकि उसके सोने का वजन कम हो गया था, लेकिन एक उसके आर्ग्यूमेंट के बाद लेडी ने उससे बहस की, आर्ग्यूमेंट किया और फिर उसको आ, जो व्यक्ति था उसने उसके साथ उसको सच्चाई के बारे में बताया। Can you play the detective to find out the nature of the solution he had used. तो क्या आप यहाँ पर एक डिटेक्टिव का रोल प्ले कर सकते हैं, एक जासूस बन सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि उसके जो solution था वह वास्तव में क्या था। तो इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया है चैप्टर में और मैंने बताया था कि वो जो solution होता है उसको हम क्या कहते हैं, एक्वा रेजिया कहते हैं। Goldsmith use the solution called aqua regia which is called as royal water in Latin. Aqua regia को हम लैटिन भाषा में रॉयल वाटर कहते हैं और हिंदी में हम इसको अम्लराज कहते हैं। It is the mixture of concentrated hydrochloric acid and concentrated nitric acid in the ratio of three to one. हमारा जो एक्वारेजिया होता है इसमें दो एसिड मिले होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड, और उनका रेशियो क्या होता है, थ्री इस टू। तो हमारा जो एक्वारेजिया होता है वह थ्री इस टू वन रेशियो में होता है। और यदि हम इसको दूसरे तरीके से समझना चाहें, यदि हम 40 एम एल solution बनाना चाहते हैं तो हम इसमें 30 एम एल क्या डाल देंगे, एच सी एल डाल देंगे और 10 एम एल क्या डाल देंगे, नाइट्रिक एसिड डाल देंगे। तो हमारे थ्री इस टू वन में 40 एम एल यहाँ पर solution बन जाएगा। Aqua regia is capable of dissolving noble metals like gold and platinum. तो एक्वारेजिया हमारे जो बिल्कुल अक्रिय धातुएँ होती हैं जैसे कि गोल्ड और प्लेटिनम, इनको भी डिजोल्व कर सकता है। When upper layer of dull gold ornament is dissolved they lose their weight. तो जो ऊपरी लेयर होती है गोल्ड ऑर्नामेंट्स की वह डिजोल्व हो जाती है तो उनका वेट कम हो जाता है और वह चमकने भी लगते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी व्यक्ति के कहने में ना आए, यदि वह कहता है कि आपके गोल्ड के ऑर्नामेंट्स को चमका देगा तो वह क्या कर रहा है, आपके साथ ठगी कर रहा है, आपको लूट रहा है। देन आ जाता है हमारा लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, Give reason why copper is used to make hot water tanks and not steel and alloy of iron. तो हमारे जो हॉट वाटर के टैंक होते हैं, गीजर वगैरह होते हैं, आजकल सोलर हीटर बनाए जा रहे हैं वाटर को गर्म करने के लिए, तो इनको बनाने के लिए हम कॉपर का यूज करते हैं। उसमें हम आयरन की जो स्टील होती है हमारी उसका यूज नहीं करते हैं, जबकि स्टील हमारी कॉपर से काफ़ी सस्ती होती है। कॉपर एक महँगा मेटल है।
तो इसका solution आपको लिखना है, copper is use to make hot water tanks and not steel, जो कि एक एलॉय है आयरन की, because copper does not react with either water और steam, whereas iron react with steam to corrode the tank. तो हमारी जो कॉपर होती है वह काफ़ी नोबल गैस होती है, वह नॉन रिएक्टिव होती है और वह, अ, इससे स्टीम से और वाटर से या ऑक्सीजन से रिएक्शन नहीं करती है या बहुत कम करती है in comparison to iron. Steel में हमारे आयरन होता है जो कि स्टीम से और, अ, जो ऑक्सीजन होती है, वाटर होती है, उससे रिएक्शन करके कोरोड कर सकता है टैंक को, ठीक है। तो इसके अलावा आप एक और लाइन यहाँ पर लिख सकते हैं कि, अ, copper is good conductor of heat. Copper जो होता है हमारा वो अच्छा कंडक्टर होता है, so it become hot more easily than in comparison to steel. यह आसानी से गर्म हो जाता है, स्टील की तुलना में ये जल्दी गर्म हो जाता है और इस तरह से हम कॉपर को यूज करते हैं स्टील की जगह। तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पर एंड हो जाता है। आपको ये चैप्टर कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें। ओके, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।